हेलो सनी भाई नमस्ते, कैसे हो?
नमस्कार प्रदीप भाई, बहुत बढ़िया, आप सुनाइए।
सबसे पहले तो बधाई हो कि आप, मेरे को लगता है कि बहुत टाइम के बाद से जब से मैं काम कर रहा हूँ, जब से तो मैंने देखा नहीं कि राजस्थान में दिलबाग आया हो।
बिल्कुल बिल्कुल प्रदीप भाई, बिल्कुल सही सही बात है जी।
मैं सही हूँ कि गलत हूँ? तो सनी भाई ये वैसे तो मेरे को लगता है कि आज आप और घोड़ा किसी पहचान के मोहताज नहीं है, है ना?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब भी मैं चाहूँगा एक बार अपना पूरा नाम और फार्म का नाम बताएं।
अ, मेरा नाम प्रदीप जी सनी गिल है, रनिया स्टड फार्म, डिस्ट्रिक्ट मोगा, पंजाब।
हम्म हम्म, बिल्कुल। तो सनी भाई मैं जानना चाहूँगा कि इस वीडियो में हम लोगों को बताने वाले कि जब आप वहाँ से घोड़ा लेके निकले तो सबसे मेन दिमाग में क्या टेंशन थी और क्या था कि कैसे घोड़ा लेके जाएंगे, कैसे पहुँचेगा?
जी।
क्योंकि जब मेरे को लगता है कि यहाँ से आपको फ़ोन आया हुआ कि भाई घोड़ा लेके आना है, तो आपके मन में सबसे पहले तो दिमाग में यही टेंशन हुई कि भाई इतना महंगा घोड़ा घर से और वहाँ ले जाना और फिर वहाँ से यहाँ लाना, मेरे को लगता है बहुत मुश्किल काम है।
जी। एक्चुअली प्रदीप भाई आप भी वहाँ से देख रहे थे, साथ में साथ थे, आप ट्रैवल कर रहे थे।
बिल्कुल साथ ही था मैं।
लकीली मेरे को सबसे बड़ा टास्क तो ये था इसको वहाँ से यहाँ लेकर आना, क्योंकि एक तो भारी घोड़ा है, एक घोड़े की जो वैल्यू है वो मेरे को नहीं है, पूरे इंडिया हॉर्स इंडस्ट्री को है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसकी जो वैल्यू है वो खाली रनिया स्टड फार्म सबको उतनी है जितनी मेरे को है।
हम्म हम्म सबों को ही है। बिल्कुल।
तो सबकी जो कहने का मतलब कदर है, और घोड़े को जो हम तो इसको आपको मालूम है देवता समान मानते हैं।
बिल्कुल।
तो मैं तो रनिया से आपके सामने एम्बुलेंस में बैठा और पूरा रेट यहाँ राजस्थान तक, जोधपुर तक इसके साथ ही आया, क्योंकि जो मेरी बाउंडिंग है, जो इसके साथ अंडरस्टैंडिंग है, वो बिल्कुल कब इसने क्या खाना था, कब इसने क्या लीद करनी थी, पेशाब करना था, रोकना करना, तो इसको बस डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि इतना तंग कभी अपने आज तक हमने हिम्मत नहीं ली या आने की हिम्मत ही नहीं की कभी इसको लोड करने की।
हम्म हम्म हम्म। तो सनी भाई कैसे विचार आया कि इस बार घोड़ा दिखाना चाहिए?
एक्चुअली ऐसा ना, अभी इन्होंने बहुत कंपेल किया।
<laughs> हाँ
देखो इतने जंगजीत जी सेक्रेटरी अपने जोधपुर सोसाइटी दरबार की तरफ से इसको इस बार इन्होंने स्पेशल बुलाया भी आपको सनी भाई कोई सम्मान करने के लिए दिलबाग को ब्रीड में इतना सुधार दिया, इतना आपने रख कर इस घोड़े को किया, नहीं तो नहीं कब का आगे पीछे चला जाता तो कहीं भी ब्रीड का ये कहाँ आगे इम्प्रूव ना होता।
बिल्कुल, सम्मान करने के लिए। हम्म
तो दरबार का इतना शुक्र है हम, इन्होंने यहाँ आकर पैलेस में स्टेबल में अपने जो इनका मेन है वहाँ पर रखा घोड़ा, और इन्होंने पूरी हमको सर्विस दी, पूरी इनकी टीम है, बहुत इनका धन्यवाद है।
बिल्कुल।
और गजूबना का जो उनको मैंने सरप्राइज़ देना था उनको बताया नहीं था, भी बिल्कुल आके इधर पता लगा।
उन्होंने तो आपको एक अपना मेरे को लगता है कि बेहतरीन नगीना आपको दे दी।
बेहतरीन बेहतरीन लाइफ टाइम कहने का मतलब हमारा तो रनिया फैमिली नहीं कभी प्रदीप भाई उनका इतना धन्यवाद है भी ऐसा घोड़ा दिया, और इससे ऊपर कोई बियॉन्ड the words है।
<laughs> हाँ। तो सनी भाई कितने कितने साल का हो गया वो अभी घोड़ा?
अभी चौदह साल का हो गया प्रदीप भाई।
चौदह साल का।
जी जी जी,
बाकी रिजल्ट तो मेरे को लगता है कि बताने की जरूरत नहीं है, हिंदुस्तान में इतने रिजल्ट खड़े हैं अभी।
बताने की बिल्कुल बिल्कुल जी, कितनी कई कई
बाकी बाकी अगर मेन मेन रिजल्ट की बात कर ले तो सनी भाई एक बार कुछ मैन रजट हम्म हम्म
जैसे मेन राजनगीना हो गया फर्स्ट इसका, देवराज हो गया, अलबख्श हो गया, खुदा बख्श हो गया, दिलराज हो गया, तो गैरी भाई के पास पंजाब हो गया।
बिल्कुल।
तो कहने का मतलब कितने घोड़ियाँ गजुबना के पास होगी।
जब गाड़ी में गुरु सिमरन भाई और मैं बैठे थे तो गुरु सिमरन भाई आपको एक बार शायद फ़ोन करा था ना कि सनी भाई आप आराम कर लो और मैं आ जाता हूँ।
जी
तो मैंने गुरु सिमरन भाई को एक बात समझाई, मैंने देखो चाहे से मैं गाड़ी नहीं चलाना जानता, पर मेरे को जितना आपने अपने आप पे भरोसा भरोसा है ना उतना मेरे को पूरे हिंदुस्तान पे नहीं है।
जी जी जी
तो मैंने कहा जितना सनी भाई को भरोसा है कि मैं उसके पास रह के केयर करूंगा वो किसी पे नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, किसी के नहीं है, सही बात है।
<laughs>
और मेरे को बहुत इन्होंने सबने बोला, अब देखो तीन चार गाड़ियाँ कितने सब साथ में थे, पर वो जो मेरी उसके साथ बाउंडिंग है, जो भरोसा उसको मेरे ऊपर है, तो वो मानते हो प्रदीप भाई मैं नहीं हो जल्दी है, हो नहीं पाता, पर
बिल्कुल। हम्म नहीं नहीं हो पाएगा। और जितना देखो आप केयर कर लोगे ना, मेरे को ये लगता है कि कोई नहीं कर सकता।
कोई नहीं कर सकता। हाँ, कोई कहने का है तो देवता, इसको आज तक लात मारने का नहीं पता, तो मेरे को बस यही फील रहता भी ऐसे अननेसेसरी डिस्टर्ब ना बेचारा हो।
हम्म
तो मेरे को जैसे लाइट बंद होगी रात को, तो मैं मैंने कहा तो भी आवाज़ दी, ढूंढ रहा था मेरे को भी आवाज़ आ रही है कहाँ है, तो फिर मैं कैसे इसको छोड़कर आराम से कार में सो जाता, जहाँ वापस आता।
और मेरे को लगता है आपको नींद भी नहीं आती अगर आप आ भी जाते तो इधर।
हाँ, आधा इधर आता तो कार में बैठता तो नींद नहीं आती, उसके सामने बैठा रहा, खड़ा रहा, बातें करता रहा पूरी ना।
नींद नहीं। तो कितने साल बाद सनी भाई वापस आया है ये राजस्थान?
सात साल बाद, सात साल बाद राजस्थान आया।
सात साल बाद।
सात साल बाद गजुबना के बेटा आए, फैमिली आई सारी, सारा परिवार ने प्यार किया, दो तीन बार आकर मिले, क्योंकि वो छोटा होता अनुराध उनका बेटा इसके ऊपर ही बैठकर खाना खाता, बातें करता। कल बता रहे थे वो बातें।
तो मेरे को लगता है कि आपके बच्चों को भी इतना शौक है कि जिसकी भी कोई हद नहीं, अपने एक बार वीडियो पहले ही बना ही रखा है।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, घोड़ा ही ऐसा प्रदीप भाई, मैं तो कहता हूँ कोई भी इसको जब फील करता है ना, टच करता है, देखो कितनी इधर लोग देखने आए, छोटी बच्ची है अमरीन, चार साल की है, वो राइड करती है तो उसको पता, इसको पता भी मैंने उसको कैसे राइड करना है।
हाँ बिल्कुल,
तो मैं तो ये सम, हाँ इंटेलिजेंट।
यानी कि समझदार और इंटेलिजेंट।
मैंने तो देखो इतने फोर्टी टू ईयर्स में घोड़े रखे हैं, फैमिली में डैड बता रहे हैं, नहीं ऐसा इतनी समझदारी, इतनी शराफत घोड़े में मैंने तो देखी नहीं जी।
नहीं है। चलो बाकी आपकी भी हिम्मत है कि इतनी दूर लेके आए और फिर वापस ले। मेरे को लगता है कि शायद शो में डिस्प्ले का टाइम पंद्रह मिनट ही रहता है, पर पंद्रह मिनट के लिए कितना क्या करना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल, कितना क्या एफर्ट करना पड़ता है, क्या पीछे बैक
और ये तो देखो लोग सामने वाले देख लेते, पर जो घोड़ा लेके आ रहा है और घोड़ा वापस जाएगा उसमें कितना स्ट्रगल रहता है, मेरे को लगता है कि वो दिखाना भी बहुत ज़रूरी है।
वापस जाएगा। बिल्कुल देखो प्रदीप भाई, भगवान की कृपा, रेवत जी की, गुरु महाराज की कृपा ही ये इतना बड़ा स्टेप अपन ले सकते नहीं अपना।
हम्म
मैं तो कहता नहीं अकेले आदमी में कोई हिम्मत है ऐसे करने की, भगवान की दया रहती है तो इतने अपन घोड़े का जो सोच कर इतनी दूर लेकर आकर।
बिल्कुल। नहीं, पर आपका भी धन्यवाद है कि आप भी लेके आए, क्योंकि देखो मानिए चलो अभी आप अगर माने चलो आप बोल देते कि भाई मेरा घोड़ा कॉस्टली है, क्योंकि देखो भाई ट्रैवलिंग में क्या हो वो किसी ये नहीं कह सकते है ना, पर सारे लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा, ये बहुत बड़ी बात है।
नहीं नहीं धन्यवाद तो कुछ नहीं है जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है जी, सही बात है। मेरे को ये फील होता है ना भी जो यहाँ पर बैठे प्रदीप भाई कई ऐसे भाई भी है जो नहीं वहाँ घोड़ा देख सकते, नाम ही नाम सुना तो चलो अगला को देख लेता है, प्यार कर लेता है, कितने इधर आए गेस्ट, कितने किन का मन खुश हुआ, तो कितना वो हो जाता।
वो खाली नाम ही नाम सुना है। हाँ बिल्कुल।
तो ये तो भगवान की चीज़ है और देव के घोड़े हैं।
बाकी बस आज शाम को डिस्प्ले के लिए लग जाएगा, है ना?
बिल्कुल आज लग जाएगा डिस्प्ले के लिए।
चल, Okay, thank you sir.
Thank you Pradeep भाई, थैंक यू.